हेलो बच्चों, welcome to PVRstudy. जैसा कि आप सबको पता है कि कक्षा 9 की मैथमेटिक्स चल रही है, चैप्टर आपका चल रहा है आयतन क्षेत्रफल वाला ना। तो इसमें आपने क्वेश्चन नंबर 4 5 तक पढ़ लिया है, उसमें से मैंने कुछ होमवर्क भी दिए थे, आपने किया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखिए। क्वेश्चन कह रहा है कि शंकु के आधार की एक गुंबज की, अ, तिर्यक ऊंचाई और आधार का व्यास क्रमशः 25 मीटर और 14 मीटर है। समझो पहले, शंकु के आधार की एक गुंबज की ऊंचाई, आपने सुना होगा मंदिर का गुंबज बहुत अच्छा बन रहा है। अगर आप यूपी से हैं तो कह, आपने न्यूज वगैरह में देखा होगा कि प्रभु श्री रामचंद्र जी का जो मंदिर बन रहा है अयोध्या में, उसका गुंबज जो है बहुत विशाल का होगा। गुंबज का मतलब जो ऊपर ही सिरा होता है, ऐसे गोला गोला होता है, फिर उसमें झंडा लगता है। मंदिर में आपने देखा होगा ऊपर ना। तो वैसे शंकु के आधार की एक गुंबज की तिर्यक ऊंचाई, वास्तव में जो शंकु का आधार होता है बेस ना, उस पर गुंबज होता है। गुंबज का मतलब कैसे देखो, पहले तो इधर साइड में आप देख लीजिए क्वेश्चन, इसको मैं इंग्लिश में भी बताऊंगा अभी, आप टेंशन मत लीजिएगा, बस थोड़ा सब्र रखिए। ये गोला गोला बन रहा है ना, ये इसी को एक प्रकार से गुंबज बोल रहा है। ये थोड़ा छोटा बड़ा लाइन है इसलिए ऐसा दिख रहा है, बाकी ठीक है। इंग्लिश में भी बताऊंगा अभी, थोड़ा सब्र बना के रखिए। कह रहा है तिर्यक ऊंचाई और आधार का व्यास क्रमशः, पहले ऊंचाई है 25 है, आधार का व्यास मीन्स ये जो बीच में मैंने खींचा ये 14 मीटर है। अभी मैं क्वेश्चन हटा दूंगा तो ये क्लियर दिख जाएगा, अगर नहीं दिख रहा होगा तो टेंशन इसके लिए आपको नहीं लेना है। हम्म, बात पक्की। अब सुनो आगे, कह रहा है इसकी वक्र पृष्ठ पर 210 रुपए प्रति 100 मीटर की दर से सफेदी कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। इसकी वक्र पृष्ठ का मतलब इसका जो ये साइड साइड वाला पार्ट है जितने भी, संपूर्ण पृष्ठ नहीं बोल रहा है, टोटल सरफेस एरिया नहीं, ओनली सरफेस एरिया बोल रहा है। C S A curve surface area, पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है कुल मिलाकर के उस पर ये सफेदी मतलब पेंट एक प्रकार से कराने का खर्चा निकालना है। सिंपल है, लिख लो जो दिया है पहले, यहाँ पर लिखेंगे दिया है। पहले क्वेश्चन का मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ, मैंने कहा था ना इंग्लिश सुन लो, क्वेश्चन को इंग्लिश में सुनिए और ध्यान से सुनिए। कह रहा the slant height and base diameter of a conical tomb, conical tomb, देखो बाबू जो मैं गुंबद बोल रहा था ना, ये टोम्प है, T O M P, okay, T O M P, M means man, P means parrot. तो एक कॉनिकल टोम्प, ओके, सुन लो फिर से क्वेश्चन, फिर से सुनिए स्टार्टिंग से। The slant height, slant height का मतलब होता है तिर्यक ऊंचाई, ये तिरछी ऊंचाई। Slant height and base diameter of a conical tomb are 25 metre and 14 metre respectively. Respectively का मतलब होता है क्रमशः, सीरियल वाइज।
Find the cost of white washing its curved surface at the rate of 210 rupees per metre square. Do you understand? आइए गिवन हल करते हैं। लिखिए दिया है, हिंदी में लिखेंगे दिया है, इंग्लिश में लिखेंगे गिवन। तो बाबू यहाँ पर यल दिया है 25 मीटर एंड आर दिया है आपको 7 मीटर। कहोगे कहाँ दिया है चचा? क्योंकि आपको डी दिया है, डी डी फोर्टीन दिया है तो डी से आर निकाल सकते हैं। मैंने डायरेक्ट लिख दिया, कौन सी बुराई है? नहीं ना। रेट कितना दिया है? देखो रेट जो है दो सौ दस रुपए है पर सौ मीटर स्क्वायर, तो ये रेट है, जितना रुपए है वो जितनी दूरी के लिए पेंट का खर्चा है उसको उससे भाग देके रेट निकाल लेते हैं। ये भी दिया है। हमें क्या निकालना है? लागत निकालनी है। बहुत आसान है, सिंपल है। लिख लो कॉस्ट, या फिर ऐसे लिख लो, हिंदी मीडियम वाले ज़्यादा डिटेल में लिखते हैं। आ, मंदिर के गुंबद का सफेदी कराने का कुल खर्चा बराबर, उसके बाद आगे लिखना जो भी लिखूंगा, ठीक है। हम छोटा सा शॉर्टकट में लिखेंगे कॉस्ट यानी लागत इक्वल, देखो लागत इक्वल क्या होती है, C S A into rate, मतलब जितना उसका कर्व सरफेस एरिया है, चाहे तो लिख लीजिए आप हिंदी मीडियम वाले, पृष्ठीय क्षेत्रफल गुणे लागत, सॉरी लागत नहीं रेट, दर, दर बोलते हैं इसको, हिंदी में रेट को दर बोलते हैं। तो आप यहाँ लिख सकते हो पृष्ठीय क्षेत्रफल गुणे दर, इंग्लिश में लिखेंगे C S A into rate. ठीक है भैया, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो तो सी एस ए कितना है, कहीं से मिला था क्या? नहीं। शंकु यानी कौन का C S A pi R L होता है, इंटू रेट जो है दो सौ दस बटा सौ पहले से दिया है, रख देंगे। मान रखोगे बाईस बटा सात इंटू are का मान सात, यल का मान पच्चीस गुणे दो सौ दस बटा सौ, इनको हल कर लेंगे, सात से सात कट जाएगा, पच्चीस से ये कटेगा, पच्चीस चौका सौ। अब ये जो भी कट पीट रहा है काट पीट लो फटाफट, कुछ कटेगा क्या? इसके बाद हम ऊपर हल करेंगे, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं भाई? चलो अब इनको हम एक काम कर सकते हैं, वो क्या कर सकते हैं, अगर आप ध्यान दो इनका गुणा करेंगे। अब बाईस का गुणा अगर हम दो सौ दस में करें और नीचे यहाँ पे देखो चार है, सिर्फ और सिर्फ चार है, कुछ कहीं गड़बड़ हो रहा है का? गुणा करके देखो फिर मुझे बताओ, मैं बताता हूँ। देखो।
बच्चों इसमें गड़बड़ नहीं है, लेकिन इसको हल करने का एक आसान तरीका करिए, ऐसे थोड़ा तरीका लंबा हो जाएगा। आसान क्या है, आप सात से सात को तो काट दिए, ठीक है, इतना चलता है। अब पच्चीस से सौ को मत काटिए, पच्चीस से सौ को काट देने से यहाँ पे थोड़ा मामला फंस जा रहा है, मतलब कैलकुलेशन लंबा हो जाएगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो कैलकुलेशन हम लोग शार्ट करने की कोशिश करते हैं। तो देखो बाबू क्या करेंगे, हम ट्वेंटी फाइव को नहीं काटेंगे इससे, इसीलिए हमारे लिए आसानी होगी। कैसे, हम एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं। नीचे देखो दस बच रहा है और कुछ नहीं बच रहा है। ऊपर अगर देखो तो पच्चीस बच रहा है, इक्कीस बच रहा है और ये बाईस बच रहा है। इन सब का हम गुणा कर देंगे। कैसे करेंगे, पच्चीस का गुणा कर लो बाईस में, आसान है मल्टीपल करना, आसान हो जाए इसलिए मैंने ऐसा किया। पच्चीस का बाईस में करेंगे बाबू, पच्चीस दूना पचास का जीरो हासिल आया कितना, पाँच, पच्चीस दूना पचास पाँच पचपन, यानी ये पाँच सौ पचास हो जाएगा। और गुणा इक्कीस बटा दस, समझ में आया? पच्चीस का बाईस में और इक्कीस का गुणा कर लिया बटा दस, इनको गुणा कर लीजिए आप, पंद्रह सौ कुछ आएगा, कितना आएगा भाई, इक्कीस का जीरो में पढ़ोगे जीरो, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, करके देखो ग्यारह हजार लगभग समथिंग आएगा, ग्यारह पाँच सौ पचास करके देखो, ग्यारह पाँच सौ पचास बटा दस, भाई जीरो जीरो कट गया, यानी ग्यारह सौ पचपन रुपया आएगा खर्चा, ठीक है, बराबर कितना आएगा, ग्यारह सौ पचपन रुपया, यानी उसका खर्चा सफेदी कराने का कुल ग्यारह सौ पचपन रुपया आएगा। एनी डाउट किसी को पूछिए फटाफट, जल्दी करिए, आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी करें फास्ट। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स डन हुआ। अगली क्लास में अगला क्वेश्चन करवाएंगे, आप लोग बड़ी क्लास देखते नहीं हो और क्लास को शेयर करके जाइएगा बाबू, आपसे विनम्र निवेदन है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे देखेंगे तो बेहतर रहेगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने पूरा क्वेश्चन और सोल्यूशन सब दिखा दिया, पहले यहाँ से यहाँ फिर उधर साइड में, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू.